Islamabad को जब पाकिस्तान का दारुल हुकूमत बनाया गया था तो Islamabad के मुख्तलिफ सेक्टर्स बनाए गए थे सी डी ए के under. C D A means capital development authority. जो Islamabad के सेक्टर डिनोमिनेट किए गए थे उनमें नाम थे उनके ई एफ जी एच, अक्सर आपको सुनने को मिलते होंगे। तो E stand for elite, F stand for foreigner, G stand for government, H stand for housing and I I stand for industry. E F G H I. अब ये जो सेक्टर आपको नज़र आ रहा है बेसिकली सेक्टर ई है और E-7 जो है Islamabad का one of the most poshest area. Reason being कि एक तरफ मार्गला रोड है, पीछे वाली साइड पे फैसल मॉस्क है और यहाँ पे आपको घरों की जो वर्थ है दैट इज़ इन बिलियंस। ये वो एरिया है कि जहाँ पे आपको नॉर्मल से नॉर्मल घर भी जो है वो अरबों रुपए का मिलता है, 120 करोड़, 125 करोड़, 130 करोड़, जैसा आप इंडियन मूवीज़ में सुनते हैं ना, 100 करोड़, बीस, 200 करोड़, इस तरह की बातें आपको सुनने को मिलती हैं जिनके यहाँ पे घरों की जो ओनरशिप रखते हैं। रीज़न इज़ कि ये एरिया जो है वो Islamabad का पॉश क्यों है, इतना एरिया इतनी क्यों इसकी ज़्यादा वैल्यू है, वो मैं एक्सप्लेन करता हूँ आपको। फर्स्ट ऑफ ऑल जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा करेंसी नोट है दैट इज़ 5000 रुपीज़ और 5000 रुपीज़ करेंसी नोट की जो बैक साइड पे आपको बिल्डिंग नज़र आती है दैट इज़ फैसल मॉस्क। अब फैसल मॉस्क जो है इसके बिल्कुल एडजस्टेंट, यानी ऐसे आप वॉक करके जाके फैसल मस्जिद में डेली बेस पे आप दिन में 5 वक्त नमाज अदा कर सकते हैं। उसके साथ बैक साइड पे इसके मार्गला साइड है एंड उसके बाद आ जाता है नेक्स्ट के एक साइड पे, थर्ड साइड पे आपका आ जाता है साउथ साइड पे parliament house, supreme court, president house, prime minister house और उसके साथ जो वेस्ट साइड है वहाँ पे आपका ब्लू एरिया Islamabad आ जाता है। तो ये रीज़न है कि ये एरिया सबसे ज़्यादा पॉशेस्ट काउंट होता है और सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव प्रॉपर्टीज़ आपको इसी एरिया में देखने को मिलती हैं। जितने आपको आमतौर पे फॉरेन डेलीगेशंस हैं वो जब पाकिस्तान विज़िट करते हैं तो उनका स्टे भी इसी एरिया में होता है। और अभी आपको सिर्फ एक रोड नज़र आ रही है जिस पे सिर्फ दरख्त ही दरख्त हैं। मैं अंदर सेक्टर्स के स्ट्रीट वाइज नहीं गया, मैं ट्राई करता हूँ अगली जो नेक्स्ट स्ट्रीट आती है वहाँ से आपको मैं लेफ्ट जाके प्रॉपर अंदर स्ट्रीट स्ट्रीट व्यू दिखाऊँ। ये बेसिकली सारा एरिया जो है ना वो सिर्फ लोकेशन की वजह से इतना इंपॉर्टेंट है। 1958 में जब प्रेसिडेंट अयूब ने Islamabad को पाकिस्तान का दारुल हुकूमत के तौर पर इसकी चॉइस की थी, सिलेक्शन की थी कि इस एरिया में पाकिस्तान का दारुल हुकूमत होगा, यानी कि जितने पाकिस्तान के जितने अमूर होंगे वो यहाँ से कंट्रोल होंगे, तो उसके बाद इस एरिया की वैल्यू जो है वो बहुत ज़्यादा अप हो गई थी। आज की डेट में Islamabad का जो सबसे एलिटेस्ट सेक्टर है in terms of value of property that is E-7। और वैसे नॉर्मल इन सेंस के मतलब आम तौर पे मुख्तलिफ शहरों में आपको इसी तरह की स्ट्रीट्स नज़र आएंगी। ये क्लोज एंड स्ट्रीट थी, मैं आपको अगली स्ट्रीट से जाकर दिखाता हूँ। आम शहरों में भी इस तरह की प्रॉपर्टीज़ नज़र आएंगी, बट इसकी जो मैंने आपको नेबरहुड एक्सप्लेन किया है कि इसका जो नेबरहुड है वो बहुत ज़्यादा पॉश है। मतलब आपको president house, prime minister house walking distance से मिलती हैं और आपको फैसल मस्जिद जो है, जो लोग आमतौर पर Islamabad विज़िट करते हैं तो फैसल मस्जिद को एज ए इंसिग्निया काउंट किया जाता है कि जो फैसल मस्जिद है वो बहुत ज़्यादा पॉशेस्ट एरिया बनता है। तो ये रीज़न है कि इसकी यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हैं। तो ई स्टैंड फॉर एलीट और एलीट में भी सबसे पहले E-7 का सेक्टर आता है और आपके सामने है कि ओवरऑल सेक्टर की विजिबिलिटी कैसी है और सेक्टर में जो लिविंग होगा, लिविंग का स्टैंडर्ड होगा वो क्या होगा, वो यहाँ पे आए हैं तो आप देख सकते हैं।